हेलो एवरिवन आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू बीए टीचर और यूझा हाउ टू बीए गुड टीचर एक अच्छा टीचर बनने के लिए क्या चीजें हमें चाहिए क्या चीजें हमें सीखनी है इसलिए यूज कर रहा हूं क्योंकि वह कहते हैं पुरानी कहावती कि टीचर तो बाई बर्थ बनते हैं या टीचर बाई बर्थ पैदा होते हैं तो मेरा पॉइंट ओफ्यू इसमें थोड़ा सा लगया मुझे लगता है कि टीचिंग भी एक स्किल है और इस्किल मिन्स वाट विचेंग लेंट फॉम अठर्ष अब वैसे तो मैं कौन होता हूं ये बताने वाला बत्व सकती है अब जजज ना करें कि सरक्यों सीखा रहे हैं कि कैसेश अच्छा बनना है वह अगर आपको कुछ काम का लग रहा है तो आप इसमें से कुछ सेख सकते हैं अगर आपको यह हमारा टॉपिक है लेकिन वाइडिस इस टूबी डिसकस्ट ऐसा क्यों हुआ कि इस टॉपिक को डिसकस्ट करने की नीड मुझे फील हुई और मैं इस पर बात कर रहा हूं देखो आज कल का सिनेरियो क्या है कि अच्छे टीचर मिल नहीं रहे हैं हैं बढ़ वो एक लिमिंटर एरिया में सीमीत हैं ऐसा नहीं अच्छी टीचर में बहुत सारब हजारों लाख्यों हैं बहुत सारे टीचर्ष को प्लेट हों फॉर्म ही नहीं मिल पार bendtwerkत है की जब हम टीचिंग का द्वीत निकालते हैं या रेक्रूट करते हैं कई सारे रिज्टुम हमारे पास आते हैं कहीं पार हम डमो स्टेशन भी हम लेते हैं टीचर्स का तो बहुत सारी कमिया हमें नजर आती हैं जो हम उने बताते हैं कि आप इन पर काम किजिए लेकिन आज जो भी कि करना चाता है वो क्या है उससे पैसा दो कमाना चाता है उससे अरंद करना चाता है है वह से आप यह जो होती मुझे आस लग रहा है यहा है अ Bible यह बहुत कम सर आप हमें हमारी कमियां बताइए हम उन पर काम करेंगे बहुत कम लोग टीचिंग करना चाहते हैं लोग कई बार तो ओवर कॉन्फिडेंट होते होने लगता है कि वह फ्लोर पर जाएंगे और बस आग लगा देंगे ऐसा नहीं होता है टीचिंग आर्ट जैसा कि मैंने कहा और इसमें सालों लग सकते हैं सीखने में लगबग 14 years है हम लोग टीचिंग कर रहे हैं और आज भी जब हम टॉपिक पढ़ाने जाते हैं तो इसको अच्छे से पढ़के जाते हैं और हर बार कोई नों को यह एक लाइन मुझे ऐसी मिलती ह है कि या अच्छा इस लाइन का यह मतलब था जो मुझे इतने सालों से समझ में नहीं आ रहा था हर क्लास में वही टॉपिक बार-बार-बार पढ़ाने के बाद असा लगता है कि इस लाइन को तो ऐसे समझा रहा था तो आज का टीचर सीखना नहीं चाहा रहा है इसलिए इ बाद बोल रहे होते हैं कि आज के समय में अच्छे टीचर्स की बहुत जरूरत है आप लोगों में से ही जल्दी से सैटल हो और आगे आए और एक अच्छे टीचर बने समाज के लिए नॉलेज दें जो आपने सीखा है उसको आगे लिके जाए लेकिन सो लोगों को अपने अब दाला है तो मुस्किल से कोई एक वेरी भी शाहिद नहीं आती मतलब 200-300 लोगों को ग्रूप में डालने के बाद वाट सब्सक्राइब करने के बाद को यह एक दो दो इंट्रेस्ट दिखाते हैं और वह डेमोंस्टेशन में फेल हो जाते हैं मुझे यह लगता है कि आज का इस्टूडेंट के अंदर वह जील नहीं है वह इच्छा नहीं है कि टीचिंग मुझे करनी चाहिए बहुत सर रीज़न हो सकता है उन्हें पैसा नजर नहीं आता हो इस फिल्ड में हो सकता है उन्हें इंटरनल मॉटीवेशन ही नहीं मिला हो बच्पन से हो सकता हूं ना कॉंफिडेंशी नहीं हो कि वह अच्छी टीचर बन सकते हैं आज हम फर्स्ट कोई डिसकस करेंगे तो बिकम गुड टीचर फर्स्ट टूबी लुक लाइक टीचर अब लुक लाइक से मेरा मतलब कोई हाई-फाई-ब्रेंड कपडे ब्रेंड श चाहिए मैं देखता हूं कि आज इस्टुडेंट एक दो कुशन क्लास में पूछ लेते हैं तो तीसरे कुशन पर तो टीचर इरीटेट हो जाता है उसको तो कुछ नहीं बोल रहा है किसी दूसरे थार्ड इस्टुडेंट को चिला रहा है डांट रहा है इंसल्ट कर रहा है विनम्रता आपके चेहरे पर दिखनी चाहिए मेरे कहने का मतलब लुक लाइक से यह है कि आपके जैस्ट शेर कैसे होने चाहिए जब आप ओडियंस और इस्टुडेंट को डील कर रहा है तो ऐसा नहीं कि पर्टिकुलर्ली कुछ इस्टुडेंट को ही आप घूरे जा रहे मैं देखता हूं कई पर टीचर बस जो खुद नर्वस होते हैं या जब नहीं नहीं टीचिंग करना शुरू करते हैं तो उनके एक्स्प्रेशन रहते हैं कि बस वो आगे वाले जो दो-चार इस्टुडेंट होते हैं उन पर बस नजर गड़ाई रखते हैं उनका confidence इतना ड को भी वाइल कम्यूनिकेटिंग वाटर दफेक्टर वी शुड़ कंसीडर तो उसी की बात कर रहा हूं कि आपके फस्ट ऐसे होने चाहिए कि आपके चेहरे से कामनेस दिखाई दे आप जब ओडियोंस को देख रहे हैं तो हर तरफ आपकी आई-ई-ई-ई-आपनेक्ट होना करेंगे मेरे टंग आपति हुगं गाए ह्मफर करक ख़ड़ा हो गया और मैं नए ठी Congo को दीवार ससाहरा लेकर खड़े हो जाते हैं एक Θी तोP कर लिथे हैं एक सख़ड़े रहते हैं हाथ पीछे बांग लेते हैं ऐसा हमें नहीं करना है हमें एक straight position रखनी है हमें हातों को ऐसे नहीं रखना है हमें हातों को pocket के अंदर नहीं रखना है हम normally जब हम communicate कर रहे हैं तो हातों का use भी बराबर चलना है और अगर आप बोल नहीं रहे हैं सीधे हाथ को खड़े करके रख सकते हैं चेर पर बैठे हैं तो सीधे रख सकते हैं आज का स्टूडेंट बहुत समझधार है पीचर की नर्वसनेस को मिनिटों में पता कर लेता है कि वो टीचर नया है है एक्सपीरियंस है पुराना है तो यह पॉइंट में डिसकूस किया अब लुक लाइक में हावेवर ड्रेस ऑल्सों मैं आप सिंपल और सोबर कपड़े पहन सकते हैं जरूरी नहीं है कि फॉर्मल्स में ही अच्छा लगता है एक टीचर कैजवल भी आजकल प्राइवेट इं है जिसका मातबाई जैसे होते हैं बच्चा बंते हैं एसा के जिसका जैसा गुरू होता है उसका छेल वैसे बáficंता है बल्कि मैं कहारां उससे ज्यादा बनता है वो कहते हैं ना कहावत है कि गुरू गुड़ हो गया पर चेला चीनी बन गया मतलब उससे भी ज्यादा रिफाइंड हो गया वह तो आप जैसे रहेंगे जैसा बरताव करेंगे जैसा सिखाएंगे प्रोड़क्ट भी तो वैसे ही बनेगा तो डिसेंट एनफ आप अपना ड्र क्लासे उनकी अप्लोड हो रखी है कि इतना प्रोकेटिव नहीं हो आपके क्लॉदेज की वो डिस्ट्रेक्ट कर रहे हैं और बच्चा कॉंटेंट पर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं आप जब बोल रहे हैं तो इजी टू अंडर्स्टेंड वोकेबलरी यूज करें अगर स्टेक्नीकल टॉण्स नहीं कहते हैं वह इसने हाई- कर लेता है कि ये तो लग जाता है कि वह क्या पढहिए पर अंदर ऑखरोगें इंदर जोच रहे है कि पज्च समज में तो आया है ऑप scorplier तो आज की वीडियो में देखिए लास्टी में एक बार रिवाइज करा देता हूं हमने क्या डिसकस किया है, हमने डिसकस किया है, फर्स्ट पॉइंट विपलू टीचर, बी एंड लूक लाइक अ टीचर, जिसमें हमने gesture की बात किया है, आपके gesture काम रहने चाहिए, आपके humbleness देखने चाहिए, अब हमबलनेस का मतलब इतना भी हमबल नहीं है कि कि sometime the student take advantage for it, कि class को disturb करने लग जाते हैं, but teacher should be learned that, कि वो humbleness की limit क्या है, कि कब उसे class को control करना है, मतलब let the teacher allowed, कि आप आप doubt पूछ सकते हैं, the house is open, that is humbleness, the house is open for asking any question, now it's your turn, बड़ अगर excessive humbleness रखेंगे पूरे time ही, तो हो सकता है, फिर आपको class को disturb होगी, तो teacher ये complain करता है कि sir, हम जादा humble हो जाते हैं, तो student हमारी class को disturb करने लग जाते हैं, कभी कोई relevant question पूछता है, कोई भी कूछता है, आप अपने content focused रहिए, लेकिन जब आप उन्हें allowed करें, तो एक गंटे की class है, अगर, सवा गंटे की class है, तो दस मिनट आफ रिजर्व रखिए, doubt session के लिए, या तो topic के starting में पिछली class से रिलते, या topic खतम होने के बाद आज की class से रिलते, और उसमें आप ready हो जाएं, कि student कुछ भी पूछ सकता है, और आपको अपने topic पर command होनी चीए, suggestion, humbleness, posture, while communicating, we must use in a right way, vocabulary, do not use excessive jargles or technical terms, dressing sense, dressing sense, जो मैंने बात की, एक बात याद रखिएगा, जितने भी student इस बात को सुन रहे है, society को teachers की जरूरत है, अच्छे teachers की जरूरत है, गिने चुने teachers, आज YouTube platform पर इस command को समभले बैठे हैं, बढ़ हजारों लाखों teachers की जरूरत है, और मैं कहता हूँ कि student में से क्या आगया ही है, आगया ही है, teacher बनिये, मुझे लगता है कि हर student अच्छे teacher से तो पढ़ना चाता है, बढ़ अच्छा teacher बनना कोई नहीं चाता है, that not fair enough, बताईएगा comment box में, आगे बढ़ाते हैं इस topic को, thank you and good luck.